चार सातियो आज हम बात करेंगे बाई और से रिलेटेड या उसातियो राजस्तान का ये मामला है राजस्तान की मैं बात करूंगा क्यूंकि मेरे पास एविडेंस होते हैं वहीं की मैं बात करता हूं बाई देखिये देखें कही नगे सरकार की इसमें दोस्ट नहीं दे सकते है, कोरॉंटाइन से related हाँ, फलाइट में सरकार की अजाज़त है, सरकार चाहेगी तो फलाइट आएगी, कोरॉंटाइन में राजस्तान सरकार अपने तरब से पूरी कोशिस कर रही है, उनको facility देने की, और लगबग एक बंदे का परड़े ये सुनने में आ रहा है कि डाही हजार रुपे एक कर्णिडेट का खर्चा बता रहे हैं, अब इतना खर्चा कैसे लगता है मुझे समझ में नहीं आया, आपके साथ दो बाते रखूंगा, दो पक्स, पलस पॉइंट और माइनस पॉइंट, एक ही में कॉरंटाइन शिंटर है, राजस्तान में जो विदेश से आ रहे हैं, और राजस्तान में सबसे कम आदमी अभी तक पहुंचे हैं, लगबग 10,000 के करीब अभी तक 2-3 मेने में आदमी इंडिया, राजस्तान पहुंचे हैं, विदेशों से पसे हुए, ये लगबग 4-5 जिन पहले 6-7-8,000 आदमी थे, अभी हो सकता है, 1,500 ओर आ गए होंगे, तो एवरेज इसको 10,000 आदमी मान सकते हैं, सबसे कम इस्टेड में 10,000 आदमी, जबकि आदमी विदेशों में लाखों की संक्या में आने वाले हैं, जियां साथियो, तो ये स्तिती है, अब गैलो सरक पार अपनी तरब से कॉरंटाइन सेटर में, मेरे पास कल एक बंदे ने इमेज बगेर है, फोटो वीडियो बेजा, उसमें अच्छा खाना मिल रहा है, कॉल गेट, बुर्ष बगेर है, साबून नाने के लिए, विसलरी का पानी भी अलग से, क्यूंकि आपको पता भई, व रहने की भी वेस्ता ठीक है, साब सपाई भी अच्छी आप देख सकते हैं, वहीं दूसरी तरब, ये जेपूर का मामला है, और ये आगे इसका रिजन भी बताएंगे, दूसरी तरब आप देखिए, पानी कहां पढ़ा है, यार अफसोस होता है, जो विसलरी जो पानी है, स उप में रख दो तो वो पानी का तेल बन जाता है, मतलब इतना वो गरम हो जाता है तेल की तरह उसको पीते हैं, तो तेल का सा स्वाद आता है, और हमारे रुदेश उसे फसे भी बाई, इंडिया में आके, जयपूर में आके ये देखिए, ये पानी पी रहे हैं, आप इन से नाने नहीं कोई कॉलगेट कोई कुछ नहीं है, सोशल डिस्टेसिंग नाम की कोई चीज नहीं है, कोई सपाई नहीं है, अब दो बातें बताई एक जगए अच्छा मिलला, एक जगए पूरा मिलला, इसमें भाई सरकार तो कुछ नहीं करती ना, सरकार से तो बजट निकल रहा है आप लोगों के लिए, ये कौन करता है, जिनको जिम्मा दिया गया है, जो अधिकारी है, वहाँ पे जो अपिसर है, जो करमचारी है, उनकी लापरवाई का नतीजा है, जियां साथियोग, उनकी वज़े से कहीं न कह आपके पास समान पूरा नहीं पहुंच रहा है, तो ये पैसा बजट में निकल रहा है, लेकिन कहीं कहीं बीच में पैसे का गबन हो रहा है, अब मान के चलिए, एक साबुन का दो टुकड़ा करके दिया जा रहा है, इसका मतलब क्या समझते हैं, अकाउंट में आपकी जैसे नास्ता देना होता है, चाहे देनी होती है, आपकी दवाई बगर है, जो भी आपका प्रोसेस होता है, उसमें सब में फिर वो तो चिटिंग कर रहे हैं, तो ये इस्तति है भाई, आप मुद्दा उठाएं, वीडियो बनाएं, लोगों को सोसल मीडिया पर डाल दें, जैसे लोगों का वीडियो, ताकि इनके खिलाब कारवाई होगी, तबी इन लोगों को समझ में आएगी, सरकार अपनी तरफ से बेस्ट करने की कॉरंटाइन के मामले में सुरू में दिक्कत हुई थी, बाद में सरकार ने सुधार किया, सिस्टम ठीक रहा, दोनों में देख ये लोग कैसे चिला रहे हैं, समान के लिए लाइन लगानी पड़ रही है, उसकी तरफ देखना पड़ रहा है, वीडियो बनाएं आप, आपको लगे ना तो वीडियो बनागे सोसल मीडिया भी सेर कर दो आपका कुछ कोई कुछ नहीं उकार सकता, अगर आप सही हो तो, सो यह वीडियो भी शेयर करें ज्यादा सज्यादा ताकि लोगों को अखिकत का सामना करें अचयर की हो रहा है को राइन वालों को भी पता लगे शार ले तो पर लाइक करें जौद करें चैनल जो रोड़ सब्सक्राइब करके बेल आकण दबा के रखें ताकि विदेश रिलेट से इनफॉर्मेशन आपको यहां पर मिलती रहे जहिंद वंदे बात